हेलो बच्चों, कैसे हो सब? मैं हूं निकिता और मैं स्वागत करती हूं आप सभी का Doubtnut में। तो जल्दी जल्दी से क्लास में आ जाओ and I am so sorry, मैंने देखा काफ़ी बच्चे बहुत देर से वेट कर रहे थे और मैं थोड़ा सा लेट हो गई, तो I am sorry for that. Late नहीं होना चाहिए है ना, पर कोई नहीं, अब क्लास स्टार्ट करते हैं। और इसी के साथ कौन कौन आ चुका है क्लास में? Shweta, Pranita, Jasmine, Eman, Aditya. Good afternoon everyone, कैसे हो भाई? बढ़िया। आज हमारा डे फोर्टीन्थ है, आज चौदहवां दिन है। आज हम लोग क्या करने वाले हैं? रोज जैसे कि हम लोग नए पांच शब्द सीख रहे हैं इंग्लिश के, तो आज भी हम क्या करेंगे, न्यू फाइव वर्ड्स हम लोग लर्न करेंगे, ठीक है। अच्छा, क्लास स्टार्ट नहीं हो रहा है? क्लास तो स्टार्ट हो गया है, मैं आपके सामने हूं, तो क्लास नॉट स्टार्ट क्यों? Good afternoon, good afternoon, good afternoon Kirti, Deepak, Aryan. Ma'am fine and you? I am also fine. अच्छा, ओ my God, कह रहे मैम क्लास तीन मिनट लेट हो गई, what's the reason behind it? The reason behind it is कि मैं आपकी क्लास के लिए प्रिपेयर कर रही थी, ठीक है, तो मैं मतलब इतना ज़्यादा उसमें डीप चले गए कि मुझे टाइम का पता ही नहीं चला और वो एक दो मिनट लेट हो गया। तो आप प्रिपेयर करते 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 आइडिया नहीं रहा था, तो I am so sorry, ठीक है। चलो, तो गुड आफ्टरनून एवरीवन। आ गए सब लोग क्लास में? कितने बच्चे हैं? अटेंडेंस जल्दी से बता दो भाई मुझे, कितने बच्चे attendance. Okay, good afternoon, I am new student. Hi Stuti Solanki. Okay, तो जल्दी से बता दो कितने स्टूडेंट्स हैं जो क्लास अटेंड कर रहे हैं इस वक्त। What's the number? Class start नहीं हो रही? क्लास तो स्टार्ट हो चुकी है, कैसे स्टार्ट नहीं हो रही? One zero two nine, only twenty nine. बाप रे, जहां पे डेढ़ सौ बच्चे होते हैं वहां पर केवल आज सिर्फ ही ट्वेंटी नाइन है, थर्टी फोर हो गए अब। बहुत स्लो यार, मैं खुद ही तीन मिनट लेट हूँ और आप लोग अभी अभी तक भी नहीं आया। मुझे लगा मैं लेट हूँ तो अभी तक पूरी क्लास भर गई होगी, बट ओके, जल्दी जल्दी से आ जाओ क्लास के अंदर। एंड तब तक मुझे बाकी बच्चे बताएंगे भाई तुम लोगों की पढ़ाई लिखाई कैसी चल रही है। बढ़िया। कल हम लोगों ने कौन से कौन से वर्ड सीखे थे, कोई बताएगा? याद है किसी को? हाँ जी, कोई भी? श्वेता, अक्षया, दीपेश, मानसी, जैस्मिन, कोई भी बताना चाहेगा कल हमने कौन से वर्ड सीखे? खुशी, ज्योति, प्रणीता। बॉयकॉट, हाँ जी, जिसका मतलब क्या होता है? बॉयकॉट का मतलब होता है बहिष्कार। कंडेम, वेरी गुड, निंदा करना। और बताओ, दो वर्ड्स हो गए हैं, फाइव वर्ड्स हमने। फैमिश्ड, जिसका मतलब होता है बहुत जोरों की भूख लगना, ठीक है।
Inevitable, very good. Inevitable का मतलब क्या होता है? इनएविटेबल का मतलब होता है जो चीज ना टाली जा सके। बैम्बूजल चौथा वर्ड, जिसका मतलब क्या है कि आप किसी को बुद्धू बना दो, ठीक है। अच्छा, कल क्लास मिस हो गई थी, कोई नहीं बेटा, कोशिश करेंगे क्लास मिस ना हो। बहुत ही बढ़िया, ठीक है। तो ये वर्ड्स जो हैं हम लोगों ने कल की क्लास में सीखे। अब आज की क्लास स्टार्ट करें, लेकिन उससे पहले, हाँ जी, आ गए सब लोग? Okay okay okay, please start, fine. तो अब स्टार्ट करते हैं, ठीक है बेटा। vocabulary, तो आज हम लोग कौन से नए वर्ड्स सीखने वाले हैं? Thank you Anjali, thank you thank you thank you. चलो, सबसे पहला वर्ड जो आज हम सीखेंगे वो है डाइवर्सिटी। क्या बोलेंगे इसको? डाइवर्सिटी, यानी कि देखो D I V E R S I T Y. अब इसको ना ये देखो, ये एस I T Y है, लेकिन ये कैसे स्पेल आउट होगा, सॉरी कैसे, हाँ जी स्पेल आउट होगा, ये एस I T Y है, और प्रोनाउंस कैसे होगा? ये प्रोनाउंस होगा सिटी, डाइवर्सिटी। डाइवर्सिटी का मतलब होता है विभिन्नता, ठीक है। अब यहाँ पे पिक्चर आपको दिख रही है मेरे पीछे, इस पिक्चर को देखकर आप एक कुछ एक चीज बता पा रहे हो कि इस पिक्चर से क्या समझ में आ रहा है? हाँ जी, दीपक, राजेश, करण, बताओ भाई। Okay, killer girl, hi guys, कोई है? हाँ, हम हम हैं, हमसे बात करनी है, आप आपस में बातें नहीं करनी है क्लास में, ठीक है। चलो बताओ, पिक्चर से क्या समझ में आ रहा है तुम लोगों को? Okay good Deepak, well tried. Atharv, अलग अलग टाइप के लोग हैं, ओके हाँ जी। देखो बेटा, यहाँ पर बीच में जो एक औरत है उन्होंने कैसे हिजाब टाइप का पहना हुआ है, वहीं पर एक जो है, एक यहाँ पर येलो में यहाँ पे जो एक लेडी हैं उनका जो स्किन कलर है वो थोड़ा डार्क है, वहीं पर यहाँ पर ये जो है इनका बहुत फेयर है, है ना, इसके पास बियर्ड है तो इनके बाल सफेद हैं। हर कोई क्या है, अलग-अलग प्रकार के लोग हैं, विभिन्न विभिन्न प्रकार के डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पीपल, ठीक है। ये होती है डाइवर्सिटी। जब आप क्या करते हो, जब आप अलग-अलग प्रकार के लोगों को ना एकजुट कर लेते हो तो वो क्या करते हैं, हम उसे ना डाइवर्सिटी बोलते हैं। अब इंडिया को क्या बोला जाता है, India is a diverse country, है ना। तो क्या यानी कि डाइवर्स मतलब यहाँ पर आपको क्या हम लोग सब एक ही, मतलब यहाँ पे हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, अलग-अलग भाषा, केवल धर्म ही नहीं, अलग-अलग भाषा, ठीक है, अलग-अलग बोली, अलग-अलग कपड़े पहनने वाले, अलग-अलग कल्चर, अलग-अलग प्रकार के लोग सारे के सारे कहाँ हैं, यहाँ पे भारत में रहते हैं, है ना। तो हम क्या करते हैं, तो हम इसलिए बोलते हैं कि इंडिया क्या है, एक डाइवर्स लैंड है। कैसा है, कैसी जमीन है भाई, विभिन्न प्रकार के लोग यहाँ पर रहते हैं, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या कर रखा है, सभी कल्चर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, सभी कल्चर्स के अलग-अलग आपको, अ, बोली, उनके तौर तरीके, उनके रीति रिवाज और उनके मतलब खान पान का सब कुछ बहुत अलग है, है ना। आप कहीं चले जाओ तो खाने पीने के तरीके हर जगह पे बदल जाते हैं, हर जगह का खाना अलग हो जाता है। आप साउथ इंडिया में जाओगे अलग मिलेगा, नॉर्थ इंडिया में अलग मिलेगा, ईस्ट चले जाओ वहां पे भी एकदम अलग है। तो ये सब क्या है, इसे हम बोलते हैं डाइवर्सिटी, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक बड़ा सा कुछ लिखा हुआ है, पढ़ लेते हैं। डाइवर्सिटी का मतलब क्या है? It means understanding, ये समझना that individual is unique, each individual is unique, यानी कि ये समझना कि हर एक व्यक्ति जो है वो अपने आप में अनोखा है। एंड रिकॉग्नाइजिंग, और पहचान करना आर इंडिविजुअल डिफरेंसेस, हमारे जो अलग अलग फर्क है ना हम लोगों के बीच में, उसको मान के चलना, उसे मान्यता देना। ये नहीं कि भाई नहीं यहाँ ये पूरा देश भारत जो देश है वहां पे केवल, वहां पे केवल ना एक ही प्रकार के लोग रहेंगे और बस, और कोई नहीं, जिसको हिंदी बोलनी आती है सिर्फ वही रहेगा और कोई नहीं रहेगा, सब बाकी है जो है वो यहाँ से चले जाएं, ऐसा तो नहीं होना चाहिए, है ना। तो यही वो बोल रहे हैं कि ये समझना कि हर एक व्यक्ति अलग होता है, अनोखा होता है, और हमारे बीच में जो फर्क है उसको वो मान्यता देना, ठीक है। These can be along the dimensions of, अब ये जो फर्क है वो किस चीज को लेकर हो सकते हैं? ये फर्क बहुत चीजों को लेकर, हमारी रेस को लेकर, एथनिसिटी को लेकर, gender, sexual orientation, socio economic status, age, physical abilities, religious beliefs, political beliefs और अदर आइडियोलॉजीज, कुछ भी चीज को लेकर क्या कर सकते हैं हम। ये डाइवर्सिटी मतलब बेटा सोच सोच को लेकर भी, आप हो सकता है भगवान में मानते हो, हो मैं ना मानती हूँ, हो सकता है वो जो व्यक्ति है वो तो सोचता हो कि भाई भगवान भगवान कुछ नहीं, सिर्फ साइंस ही है। तो मतलब ये सारी चीजें क्या है, सोच को लेकर, ठीक है, रिलीजियस बिलीफ, कोई व्यक्ति जो है वो कैसा है, वो किसी रिलीजन में मानता है, कोई किसी और में मानता है। रेस यानी कि हाँ जी आपकी स्किन का कलर, ठीक है, कि कोई गोरा है तो कोई काला है, उस बेसिस पर। अब ये थोड़ी कि यहाँ पे भाई भारत में सिर्फ क्या रहेंगे, सिर्फ गोरे लोग रहेंगे, ये बाकी जो है लोग चले जाए, नहीं, डाइवर्स कंट्री है, क्योंकि यहाँ पर सब अलग-अलग प्रकार के, अलग-अलग स्किन कलर, अलग-अलग आप कह सकते हो रिलीजियस बिलीफ्स। हो सकता है कोई भार-, भारतीय जनता पार्टी का समर्थक हो, हो सकता है कोई, अ, हमारी कांग्रेस का हो, है ना। तो सब क्या है, अलग-अलग बिलीफ वाले लोग जो हैं, ये बेस, ये आपको बेसिस बताए गए हैं कि किस किस चीज पर अलग-अलग क्या हो सकते हैं, लोगों के डिफरेंसेस हो सकते हैं। तो ये कुछ डिफरेंसेस हैं, और इन सब डिफरेंसेस को जब आप मान्यता देते हो कि हाँ यार है तो है, क्या हो गया, है ना, है तो है, यही चीज क्या है, और सबको एक साथ लेकर चलना, सबको, चाहे व्यक्ति जो है हमसे अलग ही क्यों ना हो, बट हम उसको फिर भी जब इंक्लूड करते हैं तो वो होती है डाइवर्सिटी। आया तुम लोगों को समझ में? बेटा डाइवर्सिटी एक डाइवर्स होता है, वो ऑल पीपल आर डाइवर्स, सब लोग अलग हैं, है ना, विभिन्न हैं, विभिन्नता और विभिन्न में फर्क होता है, ठीक है।
Very good, diversity and community, बहुत ही बढ़िया। So my diversity is in India, okay, we are in a diverse country because in India there, very good, बहुत ही बढ़िया बेटा। ठीक है, चलो तो क्या है, अब यहाँ पे एक सेंटेंस देखो क्या हो सकता है। We are trying to create diversity in the work place. अब diversity in the work place, work place मतलब जहाँ पे आप काम करते हो, आपके काम करने की जगह। तो एक सेंटेंस ऐसे भी बना सकते हैं, we are trying to create diversity, यानी कि हम डाइवर्सिटी लाने की क्या कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि भाई एक कंपनी है तो यहाँ पे कंपनी में केवल आदमी क्यों काम करे, औरतें क्यों नहीं। देखो मैंने लिखा है यहाँ पे सेक्सुअल ओरिएंटेशन का एक मतलब आप ये भी कह सकते हो कि भाई सिर्फ जरूरी थोड़ी है कि सिर्फ मेल्स काम करेंगे, फीमेल्स नहीं करेंगी, ठीक है। या जरूरी नहीं है कि यहाँ पे इसी धर्म के लोग काम करेंगे, ये नहीं करेंगे, या जरूरी नहीं है कि सिर्फ यहाँ पे विकलांग लोग जो है वो काम नहीं कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें क्या, इकोनॉमिक स्टेटस होता है बेटा, कोई अमीर है कोई गरीब है, तो ये भी, ये जो है ना, ये सारी चीजें आपकी डाइवर्सिटी में आती है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है we are trying to create diversity in the work place, हम काम करने की जगह पर डाइवर्सिटी क्या करना चाह रहे हैं, हम डाइवर्सिटी लेकर आना चाह रहे हैं, म-, यानी कि अलग-अलग प्रकार के लोग जो हैं वो यहाँ पर काम कर सकते हैं। आपको यहाँ पे हर एक उम्र के, हर एक तज-, तजुर्बे के, हर एक, अ, क्या कहते हैं, अलग-अलग, मतलब अलग-अलग रिलीजन, अलग-अलग पॉलिटिकल बिलीफ, फिजिकल डिसेबिलिटीज, ये सारे क्या हैं, ये सब तर-, तरीके के लोग जो हैं वो आपको उस जगह पे काम करने की जगह पर मिल जाए। तो ये एक तरीके से आप कह सकते हो सेंटेंस का मतलब है। आया समझ में? अरे बाप रे, अंजलि ने इतना हैवी सा एक वर्ड लिखा है और अंजलि को सोशल एंथ्रोपोलॉजी का मतलब ही नहीं पता होगा शायद। <laughs> Very good Divya, very good. ठीक है बेटा, आ गया मजा। चलो तो समझे तुम लोग डाइवर्स का मतलब। तो अब अगली बार से ठीक है, अ, ये कह सकते हो my class is full of diverse, all people are diversity in India. बेटा डाइवर्सिटी नहीं, all people are diverse. Diversity विभिन्नता होती है, डाइवर्स मतलब विभिन्न, तो लोग विभिन्नता हैं, लोग विभिन्न हैं बेटा, समझे? क्लियर हुआ? कूल है? जल्दी बताओ कूल है कि नहीं है? ठीक है चलो अगला वर्ड एब्डिकेट। एब्डिकेट का मतलब क्या होता है, इसे पहले देखो स्पेल आउट कैसे करेंगे, A B D I C A T E, यानी कि एब्डिकेट। ठीक है, एब्डिकेट, एब्डिकेट का मतलब होता है किसी चीज को त्याग देना और खास तौर पर सत्ता त्यागना। ये राजा, राजा रानी, अच्छा इंग्लैंड का तुमको पता है, इंग्लैंड में तो रानी है हमारी क्वीन एलिजाबेथ, है कि नहीं? 92 इयर्स की हो चुकी हैं वो, 90 से भी ज्यादा। तो क्या है वो, वो वहाँ की रानी है, है ना। अब अगर कल को वो अपनी क्या है, अपना जो गद्दी है वो छोड़ दें, बोल दे भाई मैं रानी जो है, मैं, मैं रानी की पोस्ट से रिजाइन कर रही हूँ, मैं स्टेप डाउन करती हूँ। स्टेप डाउन का मतलब क्या हो जाएगा बेटा, स्टेप डाउन का मतलब कि आप ना उतर गए, आपने गद्दी छोड़ दी, ठीक है। तो ये बोल दें कल को कि भाई मैं अपना ये गद्दी छोड़ रही हूँ, रिजाइन कर रही हूँ अपनी पोस्ट से, तो इसका मतलब क्या है, उन्होंने एब्डिकेट कर दिया थ्रोन, ठीक है। थ्रोन जो था, थ्रोन क्या आप किसको बोलते हैं हम, वो जो आप कह सकते हो उनका जो क्या बोलेंगे जहाँ पे राजा बैठता है, राजा की जो गद्दी होती है, ठीक है, वो आपका थ्रोन हो जाता है। तो वो बोल दे कल को कि भाई मैं यहाँ ना, मैं अपनी राजपाट से त्याग रही हूँ, राजपाट त्याग रही हूँ मैं, और मैं यहाँ से उतर रही हूँ, अब मेरा बेटा जो है वो राजा बनेगा। तो हम बोल सकते हैं कि रानी ने, क्वीन एलिजाबेथ ने एब्डिकेट कर दिया, ठीक है। The king decided to abdicate in favour of his son, very good. तो ये हो जाता है रिनाउंस वंस थ्रोन, रिनाउंस मतलब कि त्याग देना, ठीक है, गिव अप, गिव अप कर देना। और दूसरा मतलब ये होता है बेटा फेल टू फुलफिल और अंडरटेक अ रिस्पॉन्सिबिलिटी और ड्यूटी। तो मतलब कि फेल टू फुलफिल, आप ना पूरी नहीं कर पाए जो आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई थी, जो जिम्मेदारी, जो आपका फर्ज था, ड्यूटी थी जो आपकी, आप उसको अच्छे से नहीं निभा पाए, आप वो ढंग से नहीं कर पाए, उस चीज को भी हम एब्डिकेट बोलते हैं, ठीक है। देखो त्यागना और सत्ता त्यागना, ये आपके जो है मुख्य तौर पे एब्डिकेट का मतलब हो जाता है। ये तो अबेंडन जैसा वर्ड है, हाँ अबेंडन जैसा वर्ड है सही में, लेकिन ये मैंने बताया ना बेटा खास तौर पे रिनाउंस वंस थ्रोन, ये ना त्याग देना, मतलब ये जो मेजर तरीके से जो रिलेट करता है ना, ये करता है सत्ता त्यागने से, कि आप सत्ता त्याग रहे हो, एब्डिकेट, ठीक है। आपने ना कोई पोजीशन छोड़ दी है, वहां से क्या है ये शब्द जो है वहां से ज्यादा रिलेट करता है। त्यागना ये भी है, अबैंडन मतलब भी आपने गिव अप कर दिया, त्याग दिया, ठीक है, किसी को छोड़ दिया। पर बेटा फर्क क्या है कि ये वाला वर्ड ज्यादा इसका जो झुकाव है ना वो कहां पर है कि कोई पोस्ट से रिजाइन मार देना, वो हो जाता है क्या, वो हो जाता है एब्डिकेट, उसका मतलब, ठीक है। अब देखो इसके जैसे क्या वर्ड्स हैं, स्टेप डाउन, यानी कि होता है ना कदम नीचे उतार लिया भाई, स्टेप डाउन कर दिया कि अब आप क्या है, अब आप त्याग चुके हो, अब वो आपकी पोस्ट नहीं रही। रिनाउंस, रिनाउंस का मतलब भी यही होता है। और रिजाइन, अपनी पोस्ट से रिजाइन कर देना। रिजाइन का मतलब क्या होता है, आप कहीं किसी पोस्ट से रिजाइन करते हो, हो सकता है कोई टीम का कैप्टन हो वो रिजाइन कर दे तो वो अब कैप्टन नहीं रहा। भाई सीईओ है कि प्रधानमंत्री है, कल को प्रधानमंत्री रिजाइन कर दे तो वो क्या है, फिर वो नहीं रहेंगे, उन्होंने अपनी गद्दी छोड़ दी। तो एब्डिकेट का ना ये जो शब्द है, आप इन शब्दों की जगह आप एब्डिकेट भी यूज कर सकते हो, ठीक है। My father is an advocate in family responsibilities, okay, he agree to abdicate and retire in favour, very good, ठीक है। Ma'am what we say abdicate meaning in English, okay बेटा यहाँ पे बताया तो मैंने, रिनाउंस वंस थ्रोन यानी कि to give up, to resign from one's position, ठीक है। और दूसरा फेल टू फुलफिल, आप ना नाकामयाब रहे पूरा करने में, जो आपको जिम्मेदारियां दी गई थी, जो आपको रिस्पॉन्सिबिलिटीज और ड्यूटीज दी गई थी, उसको आप पूरा करने में नाकामयाब रहे, ये चीज होती है एब्डिकेट। अब देखो the king abdicated, the king decided to abdicate in favour of his son, यानी कि जो राजा था उसने अपने बेटे के चक्कर में कि भाई अब मैं जब राजा हटेगा तभी तो बेटा राजा बन पाएगा, तो बेटे के लिए उसने क्या करा, उसने जो था राजपाट वो त्याग दिया, वो क्या, वो गद्दी पर से उतर गया, ठीक है, ताकि उसका बेटा अब राजा बन सके। तो क्या हो गया ये, ये हो गया आपका एब्डिकेट। क्लियर आया समझ में तुम लोग को? वेरी गुड अमन।
बहुत ही बढ़िया आदित्य, ठीक है बेटा, आ रहा है सबको समझ में? काजल गुड। चलो अगला वर्ड है बायस। अब ये बायस वर्ड ना बहुत, मतलब ये कुछ ऐसे कॉमन वर्ड्स में से है जो बहुत प्यार से तुम लोग ना अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में यूज कर सकते हो। पक्षपात देखा है? पक्षपात होता है ना कई बार हमें क्लास में फील हो, अब तुम लोगों को भी मुझे पता है कई बार जैस, जो कि है नहीं, बट तुम लोगों को फील होता है कि मैम ना, अभी भी एक का कमेंट आया था कि मैम आप तो मेरे कमेंट का रिप्लाई नहीं करते हो, सबके कमेंट्स का रिप्लाई करते हो। तो यहाँ पर क्या, यहाँ पर उस बच्चे को ना थोड़ा सा फील होता है कि भाई मैम जो है वो बायस्ड हैं। बायस्ड का मतलब पक्षपात कर रही हैं। तो ये जो है ये कैसा वर्ड है, हम लोग कई बार क्या करते हैं, पार्शियल हो जाना, हाँ जी ठीक है, कि आप ना किसी का फेवर करने लग जाते हो, ठीक है। तो ये क्या है, ये जो है ये, ये वो वाला वर्ड है कि किसी के, किसी को फेवर करना, किसी की तरफ ज्यादा झुकाव है, आपको जब ये लगता है तो वो बायसनेस हो जाती है, ठीक है, और वो जो व्यक्ति है वो बायस्ड हो जाता है। अच्छा ठीक है श्वेता, ये लो बेटा लिख लो, ठीक है। चलो बाकी बच्चे सुन ले जरा। बायस का मतलब ही अग्रीड टू एब्डिकेट इन, हाँ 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 मैंने देख लिया, सबका देख लिया, very good Kajal, partial, fine. तो बायस का मतलब ये हो जाता है, जैसे कि कई बार क्या होता है कि हम कह सकते हैं किसी ने कोई डिसीजन लिया, ठीक है, किसी ने कोई डिसीजन लिया। अच्छा अभी एक बच्चे ने यहाँ पर बोला था कि ना क्लास मॉनिटर ने एब्डिकेट कर दिया अपनी पोस्ट से और क्या करा उसने अपने बेस्ट फ्रेंड को वो पोस्ट दे दी। तो यहाँ पर हल्का सा बायसनेस है, बायसनेस मतलब कि पक्षपात है यहाँ पर, क्योंकि भाई वो पोस्ट तो फिर आ, हो सकता है कि जो, अच्छा ठीक है मैं एक और एग्जांपल देती हूँ जॉब का एक, ठीक है। कई बार क्या होता है कि आप किसी जॉब के लिए जाओ, फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है, हाँ यश बता रहे हैं बेटा ध्यान से सुनना। कई बार एग्जाम्पल के तौर पे जॉब पे जाया जाए, ठीक है, अब जॉब पर जाकर तुम लोग इंटरव्यू में बैठे हो, लेकिन हुआ क्या, तुमने बहुत मेहनत करी, बहुत ही तगड़ी मेहनत करी, अच्छे नंबर भी हैं तुम्हारे, सब कुछ है, इंटरव्यू के लिए बहुत अच्छे से प्रिपेयर करके गए, लेकिन इंटरव्यू में नौकरी किसको मिली? एक व्यक्ति को जो कि शायद इंटरव्यू देने जो आया भी नहीं है ना, और वो शायद उसका रिलेशन में था, भाई था कि बहन था, क्या था, उसको मिल गई। तो ये क्या हो गया, ये हो गया ना बायसनेस कि भाई पक्षपात हुआ आपके साथ, है ना, कि आपको आपकी जो कैपेबिलिटी है वो रखने भी नहीं दी सामने, और आप, आपका इंटरव्यू तक नहीं हुआ पर नौकरी किसी और को मिल गई। तो ये क्या था, ये जो डिसीजन था ये बायस्ड डिसीजन था, है ना। क्यों? क्योंकि भाई वो तो उसका भाई था तो उसको नौकरी मिल गई। तो ये हो जाता है बायस्ड का मतलब, समझे अब तुम लोग? बताओ। भेदभाव करना, हाँ आप ये कह सकते हो, और पक्षपात करना, किसी की साइड लेना, ठीक है।
तो डिसीजंस भी जो होते हैं वो कई बार बायस्ड हो सकते हैं, यानी कि आप क्या आपने दिमाग में रख कर कि अच्छा अच्छा नहीं वो तो मेरा भाई है तो ऐसे करना है, तो आप दूसरे के साथ कई बार नाइंसाफी कर जाते हो, तो वो उसके लिए तो वो पक्षपात हो जाता है, तो आप कैसे हो जाते हो वहाँ पे, आप बायस्ड हो, ठीक है, कि आपने क्या किया, आपने पक्षपात किया। आया समझ में? चलो देखो, bias means that a person prefers an idea, यानी कि एक व्यक्ति जो है उसका झुकाव किस ओर है, एक idea, and possibly does not give equal chance to different idea. वो ना ऑलरेडी एक क्या है, बायस का मतलब यहाँ पर इस तरीके से समझाया गया है कि आप ना एक चीज को लेकर, एक आइडिया को लेकर या एक चीज को लेकर क्या है आपका झुकाव है, तो आप ना वो बराबर का मौका दूसरे दूसरे व्यक्ति को या दूसरे चीज को नहीं देते हो जब, ठीक है, पक्षपात वही तो बात हो जाती है कि आपका क्या होता है, आप ऑलरेडी आपके दिमाग में एक चीज होती है तो आप ना दूसरी चीज को वो बराबर का मौका देते ही नहीं हो। आपको पता है कि ये मेरा भाई है, लड़ाई हो जाएगी चाहे इसकी गलती हो, पर मैं इसी की इसी की साइड खड़ा रहूँगा, चाहे सामने वाला बेचारा सही है उसने कुछ नहीं, पर आप क्या, आप उसे इक्वल मौका दे ही नहीं रहे, आप क्या कर रहे हो, आप तो उसी का साइड ले रहे हो, पक्षपात हो रहा है, है ना। तो ये हो जाता है बायस का मतलब। आया समझ में? Very good Kavish, we should not be a biased person, बहुत ही बढ़िया, ठीक है बेटा। चलो देखो, पक्षपात या झुकाव, इसके जैसे कुछ अलग अलग शब्द जो आप बोलते हो ना कि अरे अरे नहीं यार ये तो बहुत पक्षपात करता है, ये तो ना उसकी साइड लेता रहता है हमेशा, इसका इसका झुकाव उसकी तरफ बहुत है, तो आप क्या बोल सकते हो, ही is biased, ठीक है। देखो, students were evaluated without bias और फेवरेटिज्म। अब फेवरेटिज्म क्या है बेटा? फेवरेटिज्म मतलब कि अरे ये तो मेरा फेवरेट है तो मैं तो क्या करूँगा, मैं तो इसी की साइड लूँगा, ठीक है। कई बार हो जाता है ना कह रहे ये तो हमारा क्लास में कुछ बच्चे होते हैं जो मैम के पीछे पीछे ma'am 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 करना, और कई बार क्या होता है कि टीचर्स कई बार उस बच्चे को, वो बच्चा फेवरेट होता है तो क्लास में तो उसको मिल भी जाते हैं बहुत से मौके, वो कई बार मॉनिटर बना दिया जाता है, दूसरे बच्चे को मौका नहीं मिलता है। तो ये क्या है, ये फेवरेटिज्म है कि आपने अपने ना फेवरेट के बेसिस पर आपने डिसाइड कर लिया, आपने बराबर मौका हर किसी को नहीं दिया, ठीक है, आपका फेवरेट था तो आपने उसको मौका दे दिया, या फिर आप बायस्ड हो, बायस मतलब आपने किसी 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 चीज को दिमाग में रख के पक्षपात किया। तो अब यहाँ पर जो सेंटेंस है वो ये कह रहा है कि स्टूडेंट्स वर इवैल्यूएटेड, यानी कि स्टूडेंट्स का क्या किया गया था, वैल्यूएशन या फिर उनको उनको मापा गया था बिना किसी बायसनेस के और फेवरेटिज्म के, यानी कि बिना किसी पक्षपात और बिना फेवरेट वेवरेट ये सब देखे उन्हें सही सही असली चीज, असली आप कह सकते हो सही स्तर पे उनको क्या किया, मापा गया, ठीक है। आगे समझ में तुम्हें बायस का मतलब, ठीक है, क्लियर है बेटा? जल्दी से बताओ, कूल कूल या नहीं, अनकूल? I am biased. तुम्हें सच में ऐसा लगता है कि मैं बायस्ड हूँ, मैं पक्षपात करती हूँ? मेरे लिए तुम सारे इक्वल हो यार, तुम लोग क्या सोचने लग जाते हो।
चलो कूल है, वेरी कूल, चलो बहुत ही बढ़िया। ठीक है, आगे बढ़े। तो हमने अभी तक कितने वर्ड सीखे? पहला वर्ड कौन सा सीखा हमने? डाइवर्सिटी। कौन सा वर्ड सीखा हमने? पहला डाइवर्सिटी। उसके बाद हमने कौन सा वर्ड सीखा? उसके बाद हम लोगों ने सीखा एब्डिकेट। ठीक है, यानी कि क्या करना, यानी कि सत्ता त्यागना। और अब हमने सीखा बायस यानी पक्षपात। अब अगला चौथा वर्ड है इवैल्यूएट। इवैल्यूएट का मतलब क्या है? यहाँ पर भी देखो लिखा हुआ है ना इवैल्यूएट, स्टूडेंट्स वर इवैल्यूएटेड। और यहाँ पर अब मैं आपको इवैल्यूएट का ही मतलब समझाने वाली हूँ। इवैल्यूएट का मतलब आंकना या मूल्यांकन करना, किसी चीज की ना कीमत लगाना कि भाई क्या वो चीज कितनी ज्यादा कीमती है, उसको ना आंकना, ठीक है, समझे, या क्या मूल्यांकन करना। फॉर्म एन आइडिया ऑफ, एक अंदाजा लगाना किस चीज का, द अमाउंट या फिर नंबर या फिर किसी चीज की वैल्यू का, ठीक है, किसी चीज की वैल्यू का। हम कई बार बोलते हैं ना कि अपने आप को इवैल्यूएट करके देखो, अपने आप को इवैल्यूएट करके देखो मतलब अपने अंदर झांक के नाप तोल के देखो, ठीक है, एक क्या आंक कर देखो, अपने आप को आंक के देखो, अपना मूल्यांकन करके देखो कि तुम कितने अच्छे हो, तुम्हारी अच्छाई बुराई, ठीक है। हम किसी चीज को भी इवैल्यूएट, इवैल्यूएट कर सकते हैं, आया समझ में, हम चीजों को भी इवैल्यूएट कर सकते हैं, उसका भी मूल्यांकन कर सकते हैं कि अच्छा इसका कितना मूल्य होगा, तो वैल्यूएशन भी कहा जा सकता है इसको, ठीक है। देखो सिमिलर वर्ड्स, एस्टिमेट, अंदाजा लगाना, एस्टिमेट किस चीज का अंदाजा भाई, उसके मूल्य का अंदाजा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर एक sentence, you should be able to evaluate your own work, तुम्हें अपना खुद का काम जो है उसको आंकना आना चाहिए, तुम्हें इस काबिल तुम होने चाहिए कि तुम अपना खुद का काम जो है उसकी क्या कर सको, उसकी, उसको आंक सको, उसका मूल्यांकन कर सको कि भाई कैसा है, ठीक है कि नहीं है, अपने आप से जज कर सको, ठीक है। हाँ जी, टू वैल्यू is to जज द वैल्यू और वर्थ ऑफ समवन और समथिंग, है ना। आप जज कर रहे हो कि किसी चीज की क्या वर्थ होगी, क्या कीमत होगी, क्या उसकी वैल्यू होगी, ठीक है, किसी व्यक्ति की, किसी चीज की, ये हो जाता है इवैल्यूएट करना। क्लियर हुआ? लिखा तुम लोगों ने? कूल है? जल्दी से बताओ। हाँ जी बेटा, कूल है। My father is very good Aman, बहुत ही बढ़िया बेटा, वो सारे वर्ड मीनिंग्स नोट डाउन कर रहे हैं। अनकूल, कृतिका क्या हुआ, क्यों अनकूल, क्या समझ नहीं आया बताओ। कूल है, दिव्या को तो भाई समझ में आ गया, वो कह रही मैम कूल है। ओके खुशी गुड। हाँ जी अभिराज क्या हुआ? स्फूर्ति बेटा इसका मीनिंग बताया तो मैंने, आंकना, मूल्यांकन करना, या फिर एक आइडिया, एक अंदाजा लगा लेना, एक हिसाब लगा लेना, जज कर लेना किसी चीज की अमाउंट या फिर उसका नंबर या फिर उसकी वैल्यू को, ठीक है। दीपेश कूल गाइस, कूल है, चलो कूल मैम फाइन। तो अब हम आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं और आ जाते हैं हमारे इस वर्ड पे, लास्ट वर्ड पे कॉन्कर। कॉन्कर का मतलब क्या है? अब ये वर्ड एक ऐसा वर्ड है तुम लोग बहुत इजीली क्या कर सकते हो, तुम इजीली इसको यूज कर सकते हो। पता है इसका ना, मैं यहाँ पे बहुत कुछ लिखा हुआ है पर मैं छोटे में बताऊं इसका मतलब क्या है, अग्री करना, किसी चीज से अग्री करना, खत्म भाई। To be the, to be of the same opinion या फिर अग्री। भाई जब आपका ओपिनियन मतलब कि राय, जब आपकी किसी के साथ राय मैच कर जाती है तो आप सहमति तो दिखाते हो ना। अगर वो कहे कि यार चलो एक काम करते हैं कि कल घूमने चलते हैं, अब उसकी ये राय थी, आपको भी सही लगी, तो आप सहमत दिखाओगे ना, हाँ हाँ चलते हैं चलते हैं चलते हैं। तो आपने यहाँ क्या किया, you conquered, ठीक है, आपने कॉन्कर किया उसके आइडिया को, मतलब कि आपने अपनी सहमति दिखाई, to be of the same opinion, आपने क्या, आपका भी वही राय थी, ठीक है। हैपन और occur at the same time, और जब कई चीज क्या होती है एक ही समय पर हो जाए, ठीक है, एक ही समय पर हो जाए तो उसको भी हम कॉन्कर बोल सकते हैं। देखो सहमत होना या मेल खाना, एक जैसा होना, ठीक है, सहमत होना किसी चीज से या फिर मेल खाना, हिंदी में ये मतलब हो जाएगा। हाँ जी, जब बहुत सी चीजें एक ही समय पर हो जाएं उसको भी हम कॉन्कर बोल सकते हैं। लिखा है ना यहाँ पे हैपन और occur at the same time, ठीक है। चलो इसके जैसे कुछ शब्द हैं कोइंसाइड या मैच। कोई चीज जब मेल खा जाती है तो हम क्या बोलते हैं कि अरे यार ये तो मैच कर गया है ना, सेम टू सेम है, मैचिंग कपड़े पहन रखे हैं, ये तो बोला जाता है। और कोइंसाइड का मतलब भी यही होता है बेटा कि आप जब किसी के साथ क्या कर जाओ, जब आप किसी के साथ मेल खा जाओ, सहमत हो जाओ। अब देखो कैसे हम लोग इसको सेंटेंस लिख सकते हैं। I strongly concur with that idea. अब I strongly concur with that idea यानी कि मैं बहुत ही बढ़िया तरीके से उस आइडिया के साथ सहमत हूँ। आप अपनी सहमति दिखा रहे हो कि I concur, I agree with the idea, sorry with that idea, ठीक है, I agree with that idea. तो यहाँ पे कॉन्कर जो होगा वो क्या होगा, ये मतलब होगा। और इसकी स्पेलिंग होगी C O N C U R, C O N K A R नहीं है Aditya, C O N C U R, concur, cure मत बोल देना, कॉन क्योर नहीं है ये, कॉन्कर, ठीक है। आया समझ में? I concur, after reading this I decided I concur बेटा, मतलब आई कॉन्कर, I agree, ये कहना चाह रहे हैं इस तरीके से, तो फिर सही है। I am concur the study का मतलब क्या होगा, ये तो गलत है, कॉन्कर का मतलब ये नहीं होगा। I am मतलब आप अग्री कर रहे हो, I am agree the study, I am agree the study क्या होता है? अनकूल सुमित बोल रहे, क्या हुआ बेटा, अनकूल क्यों, क्या समझ में नहीं आया? देखो एक और सेंटेंस देखो, do you concur with the three conditions, with my three conditions, यानी कि आप क्या, अब कोई किसी से सवाल पूछे कि भाई तुम मेरी वो जो तीन शर्तें रखी गई थी उनके साथ सहमत हो, उन शर्तों को मानने के लिए सहमत हो, तो क्या बोलोगे आप ना, do you agree की जगह ये बोल दो, do you concur with my, क्या, विद my three conditions, क्या आप सहमत हो मेरी तीन कंडीशन से जो मैंने तीन कंडीशंस आपके सामने रखी, ठीक है बेटा। C O N C U R है, सी ई आर नहीं है, ठीक से स्पेलिंग रखो।
अरे वाह, मानसी को तो इतना ज्यादा अच्छे से समझ में आ गया है। आया तुम लोगों को क्लियरली समझ में सबको? जल्दी जल्दी। I concur my friend's decision. I concur, बेटा आप ना कॉन्कर किसी चीज के, देखो सहमत किसी चीज से होते हो ना, है ना, मैं सहमत हूँ किसी चीज से ही तो हो, सहमति आपकी किसी चीज को लेकर ही होगी, तो कॉन्कर विद भी तो होगा ना बेटा। विद मतलब कि पता तो चले आप किस चीज से सहमत हैं, है ना, पता तो चले कि आप किस चीज से सहमत हैं, तो आप क्या बोलोगे? I concur with my best friend, with my sister, with my father, with the decision he took. ठीक है, तो आप अपनी सहमति किसी चीज के साथ दिखा रहे हो तो विद तो यूज करोगे, ठीक है। क्या हुआ बेटा, ये तो पढ़ लिया, क्या बोल रहे हैं? हाँ जी बताओ। चलो ठीक है, very good. I doubt we concur with the decision of the prime minister. हाँ ये क्या लिखा चाह था शिवांगी? चलो ठीक है, ओके। तो आज हमने कौन से कौन से वर्ड सीखे हैं? आज हम लोगों ने सबसे पहले सीखा डाइवर्सिटी, उसके बाद एब्डिकेट, फिर हम आए किस पर? डाइवर्सिटी, एब्डिकेट के बाद हम लोगों ने सीखा इसके बारे में इवैल्यूएट, और साथ ही साथ क्या बायस, एंड ये कुछ आपके पाँच शब्द हैं। शुरुआत से एक बार देख लेते हैं। डाइवर्सिटी, ठीक है, जिसका मतलब है विभिन्नता। उसके बाद हम आए एब्डिकेट यानी कि सत्ता त्यागना। उसके बाद हम आए थे बायस यानी कि पक्षपात। चौथा वर्ड था आपका इवैल्यूएट यानी कि आंकना किसी चीज को, ठीक है। और पांचवा वर्ड था कॉन्कर यानी कि आप किसी चीज से सहमत हो, सहमति दिखाना। तो ये जो चीजें हैं ये तो तुम डे टू डे लाइफ में यूज कर ही रहे होते हो, बोल ही रहे होते हो, है कि नहीं, कि भाई मैं सहमत हूँ, कि मैं सहमत नहीं हूँ, कि ये हुआ कि वो हुआ। तो क्या है बेटा, आप ये शब्दों को यूज करना शुरू करो, अब कॉन्कर शुरू करो। आप कई बार बोलते हो ना कि इवैल्यूएट क्या, कि भाई आपने अपना काम करा, होमवर्क किया, मैं बोलूँ कि भाई आप इस होमवर्क को अपने आप से इवैल्यूएट करके देखो कि कितना सही है कितना गलत है। तो वहां पर भी क्या है, इवैल्यूएट जैसे वर्ड्स यूज हो सकते हैं। आपकी डाइवर्सिटी वाले जो वर्ड्स हैं वो भी, अब आपको एक चीज़, ये चीज़ तो आपको पता होनी चाहिए, डाइवर्सिटी is like कि आप कहीं पे भी स्कूल में भी, स्कूल का एनवायरनमेंट कैसा होता है, बहुत ही डाइवर्स है ना, वहाँ पे भी डाइवर्सिटी देखने को मिलती है, ठीक है। कैसे देखने को मिलती है, स्कूल में भी तो अलग अलग तरीके के बच्चे आ रहे होते हैं, अलग अलग घर से, अलग अलग बैकग्राउंड से, है ना, तो वहाँ पे भी डाइवर्सिटी है।
उसके अलावा हमने एब्डिकेट कि भाई क्या किसी ने कोई पोस्ट से रिजाइन कर दिया, वहाँ पे एब्डिकेट का आप यूज कर सकते हो। तो ये जो वर्ड्स हैं ये आपकी ना डे टू डे लाइफ से रिलेटेड हैं, जो कि आप बहुत इजीली यूज कर सकते हो, और यही ना आगे चल के आपकी जो इंग्लिश है उसे क्या बनाएँगे, उसे बेहतर बनाएँगे। ठीक है, यही वर्ड्स आपकी इंग्लिश को जाके आगे बेहतर बनाएँगे। जब आप क्या करोगे, जब आप इनको यूज करना स्टार्ट कर दोगे तो आपकी vocabulary का ये एक पार्ट बन जाएँगे। ठीक है, अरे अंजलि बोल रहे हैं आप ग्रुप में ऑनलाइन नहीं आते, मेरी तो तुम लोगों से सबसे ज्यादा बात होती है वहां पर, बातें करती तो रहती हूँ मैं। चलो ठीक है, कूल है, जल्दी से बताओ क्या हुआ। कीर्ति राज, एमडी राज बोल रहे मैम अनकूल। तुम लोग की मैं ये तुम लोग हमेशा इसी चीज में फंसे रह जाओगे कि मैम नाम नहीं लेती है, कि मैम कमेंट नहीं देखती है। अब एक चीज करते हैं, आज आज से तुम लोग के सभी के कमेंट्स देखना बंद कर देती हूँ फिर मैं, ठीक है, अब से नाम लेना ही बंद कर देते हैं, तुम लोग तब ज्यादा खुश रहोगे शायद, क्योंकि अगर एक आध के लिए तो, तो बाकी का मुंह बन जाता है कि मैम आपने हमारा नहीं लिया, हमारा नहीं लिया, हमारा नहीं लिया, तो बेहतर है फिर किसी का ही नहीं लेते, फिर ज्यादा बेहतर रहेगा। ठीक है, चलो तो अब कल से यही होगा फिर, फाइन, चलें तो आज के लिए इतना ही कि वर्ड्स बेटा यूज जरूर करना, और इन वर्ड्स के लिए होमवर्क में आपको क्या करके लाना है, इन वर्ड्स से रिलेटेड आपको होमवर्क में हर हर शब्द का, जो आज मैंने पांच शब्द सिखाए उनमें से हर शब्द का आपको दो दो सेंटेंस बनाकर लाना है। ठीक है, हर शब्द के दो दो सेंटेंसेस अपने आप बनाकर लाने हैं। क्लियर? चलो तो अब चलते हैं guys, thank you so much, चलो बाय बाय।